बच्चों नमस्कार, Gyansindhu Coaching Classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए हम आज आज पढ़ेंगे सौहार्दम प्रकृतेः शोभा, अर्थात जो सौहार्द यानी जो प्रेम होता है। सौहार्द का मतलब होता है प्रेम यानी मित्रता। सौहार्दम प्रकृते शोभा यानी जो सौहार्द होता है यानी जो प्रेम होता है वो प्रकृति की शोभा है। प्रेम प्रकृति की शोभा है। चलिए आज हम इस पाठ का हिंदी अनुवाद पढ़ते हैं। बच्चों, हमने अपने चैनल पर प्लेलिस्ट में आपके लिए कक्षा 10 की हिंदी और कक्षा 10 की संस्कृत पूर्ण रूप से बनाकर रखी है। आप प्लेलिस्ट देखना बिल्कुल ना भूलें। चलिए आज पढ़ते हैं सौहार्दम प्रकृतेः शोभा। अपने मित्रों में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये तो आपका जो इतना भाग दिया हुआ है ये अबाउट टू लेसन है। आ, तो थोड़ा सा हम इसके बा-, बारे में संक्षेप में चर्चा कर देते हैं। तो संक्षेप में चर्चा ये है कि ये जो पाठ है ये स्नेह और प्रेमपूर्ण व्यवहार का बोध कराता है। आज के समाज में जो लोग आत्माभिमानी हो गए हैं, एक दूसरे का अपमान करते हैं, अपना स्वार्थ पूरा करने में लगे हैं, किसी का भला नहीं चाहते हैं, सब अपना अपना स्वार्थ सिद्धि में लगे हैं, तो ये प्रेम प्रकृति की शोभा है। आज इस पाठ के माध्यम से आपको इस संसार की लोलुपता और स्वार्थपरता के बारे में एक आपको कहानी, अ, के माध्यम से समझाया जाएगा। सप्तम पाठ है सौहार्दम प्रकृति शोभा। तो अबाउट टू लेसन पढ़ने से कोई मतलब नहीं है, हालांकि आप लोग को बता दिया गया संक्षेप में, ठीक है। इसके अभ्यास प्रश्न भी हम करवाएंगे। तो सबसे पहले अब देखिए, वनस्य दृश्यम समीपे एव एका नदी वहति, ठीक है। तो यहां से पढ़ते हैं हम लोग। तो वनस्य दृश्यम समीपे एव एका नदी वहति, कहने का मतलब है वनस्य दृश्यम, वनस्य माने वन का, दृश्य माने दृश्य है, वनस्य माने वन का, दृश्यम माने दृश्य है, यानी जंगल का सीन है। समीपे और समीप में, एव माने ही, एका माने एक, नदी वहती एक नदी बहती है। वनस्य दृश्यम जंगल का दृश्य है, समीपे एव एका नदी वहती, समीप में ही एक नदी बहती है। एका सिंह। अब आप देखिए एक एक मीनिंग समझिए। वहती मीन्स बहती, और एव एका का हम विच्छेद करते हैं, एव धन एका। जब एव धन एका कह लेंगे तो एक ए और आ, यहां पर आ निकल रहा है, यहां ए, आ ए मिलकर के आई की मात्रा बनाते हैं, यानी ये वृद्धि संधि से ये आपका एव एका बना हुआ है, ठीक है। तो ये वृद्धि संधि से बना हुआ आपका है। तो आप देख रहे हैं जंगल का सीन है, क्या दृश्य है, ये जंगल का दृश्य है, और समीप में एक नदी यहां पर बह रही है, एक नदी यहां पर समीप में बह रही है। एका सिंह एक शेर, एका सिंहा एक शेर, सुखेन सुखपूर्वक यानी प्रसन्नता पूर्वक, विश्राम्यते विश्राम कर रहा है, आराम कर रहा है। तदैव माने तभी, तदा एव, अगर हम तदा और एव का संधि करते हैं तो निकलता है तदैव। तदैव वृद्धि संधि से बनता है, बड़ा आ इधर और ए, आ ए मिलकर के आई बनाते हैं, तो ये वृद्धि संधि से तदैव आपका हो जाता है। तो यहां आपने पढ़ा कि जंगल का दृश्य है, समीप में ही एक नदी बहती है, एक सिंहा एक शेर, सुखेन विश्रामयते, सुखपूर्वक विश्राम कर रहा है। एक सिंह जो है वो सुखपूर्वक विश्राम कर रहा होता है। तो विश्राम्यते यानी विश्राम कर रहा है, सुखपूर्वक विश्राम कर रहा है। और तदैव, तदैव का मतलब है तभी, एकः वानरः एक वानर अर्थात एक बंदर, आगत्य मीन्स आकर के, आगत्य मीन्स आकर के, तस्य पुच्छम धुनाति, तस्य पुच्छम धुनाति उसकी पूंछ को पकड़कर धुनाति मीन्स घुमाता है, धुनाति मीन्स घुमाता है, तस्य यानी उसकी, किसकी, सिंह की, पुच्छम पूंछ को धुनाति माने घुमाता है। और क्रुद्धा सिंहा तभी एक बंदर आकर के उसकी पूंछ को घुमाता है। और क्रुद्धा सिंहा तो क्रोधित सिंहा मीन्स शेर, तम माने उस पर, यानी उसको प्रहर्तुम इच्छत उस पर प्रहार करने की इच्छा करता है। परम परंतु वानरः तु कूर्दित्वा, परंतु वानरः तु बंदर तो कूर्दित्वा कूद कर, कूर्दित्वा मीन्स कूद कर, वृक्षम आरूढ़, वृक्षम मीन्स वृक्ष पर यानी पेड़ पर, आरूढ़ा मीन्स चढ़ जाता है, परंतु बंदर पेड़ पर चढ़ जाता है। आप यहाँ सिंह का दृश्य देख रहे हैं और ये देख रहे हैं बंदर आता है और ये पूंछ एक दूसरे की पूंछ पकड़े हुए हैं। एक ये जो बानर है ये इसकी पूंछ पकड़कर घुमाता है। इसके बाद जैसे ये अटैक करता, करता है वैसे सारे बंदर कूद कर पेड़ के ऊपर चढ़ जाते हैं। अब आप देखिए बंदर तो तो बंदर बालक एक सुभाऊ, जहां बैठे तहां करई उपाऊ। बंदर और बालक एक जैसे होते हैं, जहां बैठते हैं वहां उपाऊ, अर्थात क्या करते हैं, शरारत ही करते रहते हैं। तो बंदर यहां पर शरारत कर रहे हैं भाई साहब। आगे देखिए क्या होता है, तदैव मीन्स तभी, अन्यस्मात् वृक्षात, अन्यस्मात् वृक्षात अर्थात दूसरे। देखिए भैया full chapter हम आपको पढ़ाएंगे, कहीं दो तीन पार्टों में नहीं बनाएंगे, भले एक घंटे की क्लास हो, डेढ़ घंटे की क्लास हो। लाइव क्लासेस हर शाम साढ़े आठ बजे चलती हैं, तो आप साढ़े आठ बजे यानी आठ बजकर तीस मिनट पे आप जरूर जुड़िए ताकि आपका कोर्स कंप्लीट हो जाए, कायदे से आप पढ़ लें हमारे चैनल से, फिर आप बेहतर से बेहतर प्रदर्शन कर सकें अपने बोर्ड एग्जाम में। तो तदैव मतलब तभी, अन्यस्मात् वृक्षात् अपरः वानरः, तदैव यानी तभी, अन्यस्मात् माने दूसरे, वृक्षात माने वृक्ष से, पेड़ से, अपरः माने अदर, अपरः माने अदर जानते हो, अदर यानी अदर मीन्स होता है अदर, अदर यानी दूसरा, ठीक है, अदर माने दूसरा, दूसरा वानर जो होता है, दूसरा वानर होता है वो क्या करता है, दूसरा बंदर आता है, अपरः वानरः दूसरा वानर, सिंहस्य कर्णम आकृष्य, सिंहस्य अर्थात सिंह का कर्णम यानी कान, आकृष्य मीन्स खींच कर, पुनः माने दोबारा, वृक्षोपरि माने वृक्ष धन उपरि, देखिए वृक्ष धन, वृक्ष धन उपरि, उपरि, तो जब वृक्ष धन ऊपर लिखेंगे तो वृक्षोपरि हो जाएगा, ऊपरी, ठीक है। तो वृक्ष के ऊपर, वृक्ष के ऊपर, वृक्ष के ऊपर, जब वृक्ष के ऊपर वो बंदर चढ़ जाता है तब क्या होता है, वृक्षों पर आरोहित, आरोहत में चढ़ जाता है, एवमेव इस प्रकार ही, ऐसे ही, वानराह वारम वारम, वानराह मीन्स बहुत सारे बंदर, ढेर सारे बंदर, वारम वारम अर्थात बार बार, सिंहम तुदंती, सिंहम तुदंती शेर को धक्का देते हैं, सिंहम तुदंती शेर को धक्का देते हैं, यानी बार बार ऐसे ही क्रम चलता रहता है। क्या? ऐसे ही क्रम चलता रहता है, ठीक है। <clears throat> यानी बार बार शेर को तुदंत यानी तंग करते हैं, तुदंत मीन्स तंग करना या धकेलना, धक्का लगाना, दोनों होता है। तो तुदंत मीन्स तंग करना, ठीक है, तंग करना, तंग करना होता है। क्रुद्धः सिंहः, क्रोधित सिंह, क्रोधित शेर, इतः ततः धावति, इधर उधर, इतस्तता इधर उधर, इतस्तता इधर उधर, इतस्तता इधर उधर, धावत माने दौड़ता है, गरजति गरजता है, परम परंतु किमपि कुछ भी कर्तुम समर्था एव तिष्ठति, परंतु इधर उधर दौड़ता है, गर्जना करता है, लेकिन कुछ भी करने में समर्थ नहीं होता है। किमपि कर्तुम असमर्था, देखिए कर्तुम में मां जो लगा है, इस मां में, इस मां में जो है हलंत लगने से छोटा जो है दबा हुआ है, छोटा जब मिल जाएगा इसमें तो पूरा मां बन जाता है, ये आप सभी जानते हैं, ठीक है। तो वानराह हसंती, वानराह हसंती, बंदर खूब हंसते हैं, वृक्षः उपरि च, और वृक्ष के ऊपर, च माने और, विविधाः पक्षिणाः अपि, विविध प्रकार के पक्षी भी, अपि मीन्स भी, सिंहस्य सिंह की, एतादृशीम दशा, एतादृशी मीन्स होते हैं ऐसी, एतादृशी मीन्स ऐसी, ऐसी दशा को, दशाम माने स्थिति को, दृष्ट्वा यानी देखकर, दृष्ट्वा मीन्स देखकर, हर्ष मिश्रितम, हर्ष से मिश्रित, कलरवम कुर्वन्ति, कलरव करते हैं, यानी ऐसी दशा देखकर प्रसन्नता से युक्त कलरव करते हैं। और निद्रा भंग दुखेन, निद्राभंग दुखेन, निद्राभंग दुखेन वनराजः सन् अपि तुच्छ जीवैः आत्मनः एतादृश्या दुरवस्थया श्रान्तः सर्वजंतून दृष्ट्वा पृच्छति। निद्राभंग दुखेन, नींद टूट जाने से दुखी। निद्राभंग मीन्स नींद टूट जाने से, दुखेन माने दुख के कारण, नींद टूट जाने के दुख के यानी टूट जाने से दुखी, वन राजा यानी सिंह, सन अपि होते हुए भी, सिंह वन राजा जंगल का राजा, सन अप माने होते हुए भी, सन अपि, सन का मतलब होना, सन अपि होते हुए भी, तुच्छ जीवैः तुच्छ जीवों के समान, आत्मनः अपनी, एतादृश्या माने ऐसी, दुरवस्था माने खराब स्थिति को, दुरवस्था माने खराब स्थिति को देखकर, श्रांतः, श्रांतः दुरवस्थया श्रांतः अपनी खराब स्थिति से, श्रांता मतलब होता है थका हुआ या दुखी, श्रांत माने दुखी, तो दुरवस्था अपनी दुरवस्था खराब स्थिति से दुखी, सर्वजंतुन दृष्टवा सभी जंतुओं को देखकर, सभी जंतुओं से देखकर, दृष्टवा में देखकर, पृच्छति मतलब पूछता है। क्या पूछता है, क्या पूछता है कि सिंह, अब यहां पर सिंह का वार्तालाप सुनिए, एक नाटक है, थोड़ी नाटक नाटक समझ लीजिए। तो क्रोधेन गर्जन, क्रोध से गर्जना करते हुए, क्रोधेन गर्जन यानी क्रोध से गर्जना करते हुए, भो अरे, क्या कहता शेर, भो अरे अहम वनराजः, मैं शेर हूं, जंगल का राजा हूं, किम भयम न जायते, क्या डर नहीं लगता। हाँ देखिए, भयम न जायते, भयम का अर्थ होता है डर, ना माने नहीं, जायते माने उत्पन्न होता है। तो थोड़ा सा हम अर्थ चेंज करके भी लिख सकते हैं, समझ सकते हैं। अहम मैं, वन राजा जंगल का राजा हूं, किम यानी क्या, भयम न जायते क्या भय उत्पन्न नहीं होता, यानी क्या तुम्हें डर नहीं लगता। किमर्थम मामेव तुदंती सर्वे मिलित्वा, किमर्थम किस लिए, किमर्थम मीन्स किस कारण या किस लिए, माम एवं, माम माने मुझे, एवं माने इस प्रकार, तुदंती तुम मुझे इस प्रकार, तुदंत यानी तंग कर रहे हो, सर्वे मिलित्वा सभी मिलकर के, सर्वे मीन्स सभी, मिलित्वा माने मिलकर के, तुम सभी लोग मिलकर के मुझे इस प्रकार क्यों तंग कर रहे हो। तो एक वानरः, एक वानर बोलता है, क्या बोलता है, यतः त्वम वनराजः, यतः त्वम वनराजः, यतः माने अगर, यतः माने यदि या अगर, त्वम वनराजः तुम जंगल के राजा, भवितुम तु सर्वथा अयोग्या, अगर तुम जंगल के राजा हो तो सर्वथा अयोग्य हो। यतः तुम वनराजा, अगर तुम वनराज हो, भवितुम तो सर्वथा अयोग्य, अगर तुम वनराज हो, भवितुम माने तो होने के लिए, यानी तुम राजा होने के लिए, जंगल के राजा होने के लिए सर्वथा सब प्रकार से अयोग्य अयोग्य हो। राजा तो रक्षक भवती, राजा तो रक्षक होता है, अरे राजा तो रक्षक होता है। परम भवान तु भक्षकः, परम परंतु भवान आप, तू माने तो, भक्षका माने भक्षक हैं। अरे राजा तो रक्षक होता है, परंतु आप क्या हैं? अरे आप तो भक्षक हैं। कौन बोलता? बंदर बोला। अपिचा और भी स्वरक्षायामपि, स्वरक्षायामपि समर्था नासि, स्व मीन्स अपनी, रक्षायाम रक्षा करने में भी, अपि मीन्स भी, समर्था ना असि, समर्था ना धन आसी, ठीक है, आसी, आसी माने हो, समर्थ नहीं हो, अपनी रक्षा करने में भी समर्थ नहीं हो। तरहि मीन्स होता है तो, तरहि मीन्स तो। कथम असमान रक्षिष्यसि, कथम माने कैसे, असमान माने हमारी, रख हमारी, रक्षिष्यसि माने रक्षा करोगे, तो हमारी रक्षा कैसे करोगे। अन्य वानरः, दूसरा वानर बोलता है, किम न श्रुता त्वया पंचतंत्रोक्ति, किम माने क्या, ना माने नहीं, श्रुता माने सुनी है, त्वया माने तुमने, पंचतंत्र उक्ति ही, पंचतंत्र की उक्ति क्या तुमने नहीं सुनी है। यो न रक्षति वित्रस्तान, यो न रक्षति वित्रस्तान पीड्यमानान्न परैः सदा, जन्तून पार्थिव रूपेण सकृतांतो न संशयः। दूसरा बंदर क्या बोलता, क्या तुमने पंचतंत्र की उक्ति कहावत नहीं सुनी है? यो न रक्षति, <clears throat> यो न रक्षति, यो न रक्षति, जो जो रक्षा नहीं कर पाता है, वित्रस्तान पीड्यमानान अपरैः सदा, और जो दूसरों के द्वारा पीड़ितों की रक्षा नहीं कर सकता। यो न रक्षति वित्रस्तान, त्रस्तान माने पीड़ित, पीड्यमान्या पीड्यमानाः अपरैः, अपरैः सदा, सदैव अपरैः माने दूसरों के द्वारा पीड़ित लोगों की रक्षा नहीं कर सकता। जंतून पार्थिव रूपेण सकृतांतो न संशयः, यानी जो रक्षा, जो जो विशेष रूप से डरे हुए, वित्रस्तान माने डरे हुए, वित्रस्तान माने त्रस्त यानी घबराए हुए, डरे हुए और दूसरों के द्वारा पीड़ितों की रक्षा नहीं कर पाता, वे जंतुओं के जीवन का अंत करने वाले होते हैं, इसमें कोई संशय नहीं है। जंतून पार्थिव रूपेण, सकृतांतो, जंतुओं का पार्थिव रूप के रूप से, पार्थिव रूप से जंतुओं का अंत करने वाले होते हैं, न संशयः, इसमें संशय नहीं है। जंतुओं के जीवन का अंत करने वाले होते हैं, इसमें संशय नहीं है। एक बार फिर से समझ लीजिए तो कायदे से समझ में आ जाएगा। फिर से समझिए, क्या समझेंगे? यो न रक्षति वित्रस्तान, वित्रस्तान माने डरे हुए, पीड्यमानाश्च और पीड़ित अपरई ही सदा, दूसरों के द्वारा जो पीड़ित होते हैं और डरे हुए होते हैं, जो उनकी रक्षा नहीं कर पाता है, जंतून पार्थिव रूपेण, पार्थिव रूप में अर्थात राजा के रूप में जंतुओं का सह माने वह कृतांतो निश्चय, वो सदैव निष्कृत माने कर देगा, अंत माने अंत करने वाला होता है, न संशया, इसमें कोई संशय नहीं है। तो काका कहता, काका मीन्स होता है कौवा, ठीक है, कौवा होता है। तो कौवा क्या बोलता है, कौवा क्या कहता है भाई, कौवा क्या कहता है? देखिए कौवा कहता है आम सत्यम कथिता त्वया, आम सत्यम कथिता त्वया, हाँ आम का मतलब होता है हाँ, यस, सत्यम कथिताम त्वया, तुमने सत्य कहा, हाँ तुमने सत्य कहा है। वस्तुतः वनराजा भवितुम तो अहमेव योग्यः, वस्तुतः जंगल का राजा, वन राजा जंगल का राजा, भवितुम होने के लिए तू अहमेव योग्यः, राजा बनने के योग्य मैं ही हूं। अब देखिए कौवा का कह रहा, देखिए बिल्कुल ये कहानी समाज का आईना दिखा रही है, जो कुछ समाज में हो रहा है उसका आईना दिखा रही है ये कहानी। तो आप समझिए, तो कौवा आप क्या बोलता है, हाँ सत्य कहा तुमने, वस्तुतः वनराज भवितुम होने के लिए, बनने के लिए तू तो अहम एव मैं ही योग्य योग्य हूं, यानी मैं ही एलिजिबल हूं राजा बनने के लिए, है ना, मैं ही योग्य हूं। आगे देखिए क्या होता, पिका यानी पिका यानी कोयल क्या बोलती, उपहसन, उपहसन मतलब हंसती हुई। कथम त्वम योग्यः वनराजः भवितुम, तुम भाई जंगल के राजा बनने के लिए कैसे योग्य हो। कथम यानी किस प्रकार, तुम माने तुम, योग्य माने योग्य हो, एलिजिबल हो, वन राजा जंगल के राजा बनने के लिए, भवितुम माने होने के लिए यानी बनने के लिए। यत्र तत्र का का इति कर्कश ध्वनिना वातावरणम आकुलीकरोषि। यत्र तत्र माने जहां तहां, यत्र माने जहां, तत्र माने वहां, यत्र माने जहां तहां, जहां तहां, का का यानी काव काव, इति कर्कश ध्वनि, ऐसी कठोर ध्वनिना, कठोर ध्वनिना मीन्स ध्वनि के द्वारा, वातावरणम एटमॉस्फेयर को, वातावरण को आकुली करोषि व्याकुल कर देते हो। न रूपम न रूप है, न ध्वनि ही अस्ति और न ही ध्वनि है।
ध्वनि ही माने ध्वनि, आवाज, अस्ति माने है, रूपम माने सौंदर्य। ना तो सुंदरता है, ना रूप है, ना ध्वनि है। कृष्ण वर्णम काला कलुटा रंग, कृष्ण वर्णम काला काला रंग है। मेध्याम अमेध्य भक्षकम, मेध्य अमेध्य भक्षकम, खाने योग्य और ना खाने योग्य। मेध्य माने खाने योग्य और अमेध्य माने ना खाने योग्य, ठीक है। मेध्य, मेध्य माने खाने योग्य और अमेध्य माने ना खाने योग्य। मेध्य और अमेध्य, खाने योग्य और ना खाने योग्य, खाद्य और अखाद्य। त्वाम कथम, खान, खाद्य और अखाद्य सब खा लेते हो, उसका भी भक्षण कर लेते हो, भक्षकम भक्षण करने वाले हो। त्वाम तुम कथम किस प्रकार वनराजम मन्यामहे वयम, त्वाम यानी तुमको, कथम किस प्रकार, वनराजम जंगल का राजा, ठीक है, तुम कथम त्वाम तुम्हारे द्वारा, वैसे तो त्वाम का मतलब है तुम्हें अपने, तुम स्वयं को, कथम किस प्रकार वनराज मन्यामहे राजा जंगल का राजा मानते हो, वयम, ठीक है, है ना, वयम माने हम सब के द्वारा, हम सब। त्वाम कथम वनराजा मन्यामहे, देखिए यहां पर कुछ, यहां पर सीधा अर्थ ये निकलेगा, समझिए फिर से समझिए वरना मिस हो जाएगा तो आप मिसप्रिंट कर जाएंगे हर चीज। देखिए यहां पर कोयल की वार्तालाप कौवे से हो रही है, अन्य खग भी हैं, ठीक है। तो अब आप समझिए कि वो कहती है कि मेध्य और अमेध्य भक्षक हो तुम, खाद्य और अखाद्य खा लेते हो। त्वाम तुम कथम किस प्रकार वनराजम तुमको, त्वाम मतलब तुमको, कथम किस प्रकार, वनराजम जंगल का राजा, मन्यामहे वयम, वयम का अर्थ हम सब आपको कैसे राजा जंगल का राजा मान लें। तो काका कहता है अरे अरे किम जलपसी, अरे अरे क्या बोल रही हो, जलपसी मीन्स होता है बोल रही हो, अरे क्या बोल रही हो। यदि अहम कृष्णवर्णः, यदि मैं कृष्ण वर्ण का हूं, तरहि तो, तरहि मीन्स तो, त्वम तुम किम गौरांग, क्या तुम गोरी हो। अरे अगर मैं काला हूं तो क्या तुम गोरी हो। अपिचा और भी विस्मर्यते किम यत मम सत्य प्रियता तु जनानाम कृते। अरे तुम क्या कह रही हो, क्यों जलपसी क्यों कह रही हो। देखिए जलपसी मीन्स जलना नहीं होता भाइयों, जल्पना, जल्पना माने होता है कहना। अरे क्या बकवास कर रही हो, क्या कह रही हो। यदि अहम कृष्ण वर्णः, अगर मैं काला काले रंग का हूं तो तरहि तो त्वम किम गौरांगः, क्या तुम गोरे अंग की हो, क्या तुम गोरे वर्ण की हो। और भी अपिचा और भी विस्मर्यते, और भी विस्मर्यते क्या भूल गई, अपिचा विस्मर्यते क्या भूल गई कि माने यत माने की मम सत्य प्रियता तु जनानाम कृते उदाहरण स्वरूपा, और क्या भूल गई कि जो मेरी सत्यप्रियता लोगों के लिए उदाहरण स्वरूप है? क्या भूल गई? अपिचा विस्मर्यते, क्या भूल गई? यत माने जो, मम माने मेरी सत्यप्रियता, सत्यप्रियता तु तो जनानाम करते लोगों के लिए जो मेरी सत्यप्रियता क्या भूल गई? उदाहरण स्वरूपा, उदाहरण स्वरूप। अब उदाहरण स्वरूप क्या बताती है, बताता है? अनृतम वदसि चेत काकः दशेत। अनृतम वदसि चेत काकः दशेत। अनृतम मीन्स होता है झूठ, वदसि माने बोलते हो, चेत माने यदि, काकः मीन्स कौवा, दशेत माने डसेगा। यानी, यानी झूठ बोलोगे तो कौवा डसेगा, दशेत माने डसेगा यानी काटेगा। झूठ बोले कौवा काटे, ये क्या है? उदाहरण स्वरूप अनृतम वदसि चेत काकः दशेत, अनृतम वदेश चेत काकः दशेत, अनृतम वदेश चेत काकः दशेत। कृष्ण काकः से भीता, कृष्ण काका तभीता, अहम माइके गच्छामि, है ना? तो मैं मायके चली जाऊं तुम देखती रहियो, वो वाला गाना है ना, यहाँ पे उसी का अनुवाद हुआ है। अनृतम वदसि चेत काकः दशेत, अगर झूठ बोलोगे तो कौवा काटेगा। इति प्रकारेण, इस प्रकार, इति प्रकारेण इस प्रकार, है ना। अस्माकं परिश्रमः ऐक्यम च विश्व प्रथितः। अस्माकं परिश्रमः हमारा परिश्रम, और ऐक्यम यानी एकता, चा माने और, विश्व प्रथितः, प्रथिता माने होता प्रसिद्ध, विश्व प्रसिद्ध है। अपिचा और भी, काक चेष्टा कौए काक चेष्टा बको ध्यानम, श्वान निद्रा तथैव च, अल्पहारी गृह त्यागी विद्यार्थी पंचलक्षणम। तो अपिचा और भी काक चेष्टा कौए जैसा ध्यान विद्यार्थी एव आदर्श छात्र मन्यते। कौए जैसे ध्यान के कारण विद्यार्थी ही, कौए जैसे ध्यान वाले विद्यार्थी ही आदर्श छात्र मन्यते, आदर्श छात्र माने जाते हैं। कौए के समान चेष्टा रखने वाला विद्यार्थी आदर्श छात्र माना जाता है। ये गुण गिना रहा है कौआ अपने। पिका, अब कोयल बोलती, कोयल का जवाब सुनिए। कौए से कोयल क्या कह रही है? अलम अलम, रहने दो रहने दो, रुको रुको, मत कहो। अति विकत विकथनेन, अति विकथनेन, विकथनेन माने होता है डींगे हाँकना, बहुत ज्यादा डींगे हाँक रहे हो, बहुत ज्यादा बोल रहे हो। किम विस्मर्यते, क्या भूल गई, यत माने की, काकाः कृष्णाः पिकः कृष्णः को भेदः पिक काकयोः।
वसंत समये प्राप्ते काकः काकः पिकः पिकः। अब देखिए, काकः कृष्णः पिकः कृष्णः, कौआ काला कोयल काली, को भेदा पिक काकयो, क्या भेद कौआ कोयल में। वसंत समये प्राप्ते, वसंत के समय आने पर कौआ कौआ और कोयल कोयल हो जाती है। समझ में आया? नीर क्षीर विवेके, नीर और क्षीर के यानी आप चरण चोच लोचन रंगो चलो मराली चाल, नीर क्षीर विवरण समय बक उघरत ते ही काल। यानी चाहे कौआ हंस की चाल चल ले, चाहे चरण रंग ले, चाहे चोंच रंग ले, लेकिन जब दूध का दूध और पानी का पानी करने का समय आता है तो उसी समय पता चल जाता है कि यह बगुला है। ठीक उसी प्रकार यहां भी बताया गया है, अलम अलम अभिकथन अभिकथनेन अति विकथनेन, रुको रुको ज्यादा डींगे मत हाँको, किम विस्मर्यते यत, यत मीन्स होता है की, यानी छोटी की। क्या भूल गए हो कि काका कृष्णः कौआ काला है, पिका कृष्णः कोयल काली होती, को भेदा पिक्का के हो, कौआ और कोयल में क्या भेद होता है? कोई भेद नहीं होता है, परंतु वसंत समय प्राप्ते, लेकिन वसंत के समय प्राप्त होने पर, वसंत का समय आने पर कौआ कौआ और कोयल कोयल हो जाता है। तो काका कौआ बोलता, कौआ जवाब देता, रे पर, परभृत, रे परभृत, अरे नीच कोयल। देखिए परभृत माने होता है कोयल, ठीक है बच्चों, परभृत मीन्स कोयल होता है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट पक्की बात है। परभृत मीन्स कोयल, ये मत भूलिएगा, परभृत मीन्स कोयल होता है, परभृत, ठीक है। तो अब यहां पर काका मीनिंग आपको कुछ मिले, लेकिन परभृत मीन्स कोयल होता है। तो कहता है रे परभृत, रे कोयल, अहम यदि तव संतति न पालयामि, अहम यानी मैं, यदि तव माने तुम्हारी, संतति यानी संतान को न पालयामि नहीं पालूं, तरहि तो कुत्र सिहु पिका, तरहि माने तो, कुत्र माने कहां, शिव होगी, शिव माने होगी, पिका माने कोयल, तो कोयल कहां होगी? रे नीच, अरे नीच कोयल, अगर मैं तेरी संतान को न पालूं तो कहां होगी कोयल, तो कहां होगी कोयल, कोयल कहां से हो? अतः अहम एव करुणापरः पक्षी सम्राट काकः, इसलिए अहमेव मैं ही करुणा अपरः, दूसरों के प्रति दयालु हूं, पक्षी सम्राट कौवा हूं। मैं दूसरे पक्षियों के प्रति दयालु पक्षी सम्राट कौवा हूं। ऐसा दोस्तों कहा जाता कि कोयल अंडे देती है दूसरों के घोंसले में, यानी कौवे के घोंसले में कोयल अंडे दे देती है, तो कौवा ये समझ नहीं पाता है और अपने अंडे समझ करके उसको उसको सेता है, यानी कि उनको पालता है, और अंत में जब बच्चे होते तो वो कोयल उड़ा ले जाती है। बात समझ में आई? इसीलिए कौवा कहता है कि अगर मैं तेरे बच्चों को न पालूं तो तो संतानें तुम्हारी वंश परंपरा खत्म हो जाएगी। कौवा भी सच कह रहा है और कोयल भी अपनी जगह सच कह रही है। लेकिन आगे देखिए इस कथा में क्या होता, बड़ा इंटरेस्ट था, बड़ा मजा आ रहा, मैं नहीं समझ रहा था कि इतनी अच्छी कहानी होगी। चलिए आपको भी आनंद आए तो शेयर कर दीजिए बच्चे, एक बार शेयर कर देना भाई साहब। आपको शेयर इसलिए कीजिए क्योंकि आपको मदद करनी है दूसरे बच्चों की। हो सकता है आपका बच्चा, आपका दोस्त जो है वो किसी कारणवश भूल गया हो पढ़ना, आप किसी की मदद करते हैं तो समझ लीजिए आपकी कोई मदद कर रहा होता। आप किसी के लिए अच्छा करते हैं तो समझ लीजिए कोई आपके लिए अच्छा कर रहा होगा, ईश्वर करवा लेता है। तो आप समझिए कि खम ठोक ठेलता है जब नर, पर्वत के जाते पांव उखड़, मानो जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है। गुण बड़े एक से एक प्रखर है छिपे मानवों के भीतर, मेहंदी में जैसे लाली हो वर्तिका बीच उजियाली हो, बत्ती जो नहीं जलाता है रोशनी नहीं वो पाता है। वसुधा का नेता कौन हुआ, सौभाग्य विजेता कौन हुआ, जिसने न कभी आराम किया, विघ्नों में रहकर काम किया है। कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके, आदमी के मग में मानो जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है। तो आपको जोर लगाना है और एक विशेष प्रकार का एक सुयोग्य नागरिक बनना है, इसलिए शेयर कीजिए और इसको बहुत कायदे से पढ़िए। क्लास बीच में मस मिस मत करना बच्चों, मुझे बहुत खराब लगता है कि हमारे बच्चे बीच बीच में क्लास छोड़कर चले जाते हैं। मैं आपको जितना पढ़ाऊंगा आनंददायक होगा, आपकी समझ में आएगा, ऐसा नहीं। अब गज बोलता है, अब आता है गज। गजहा कौ, अब अब गज बोलता है। इतनी देर कौवा और कोयल की वार्तालाप हो रही थी, लेकिन अब गज बोलता है। समीपतः एव अगच्छन, समीपतः एव अगच्छन, पास आकर के। समीपतः माने पास, एव माने ही, अगच्छन माने आकर के। अरे अरे सर्वं संभाषणं शृणु, शृण्वन् एव अहम अत्र अगच्छम। वाह, अरे अरे सर्वम यानी सबका, संभाषणम शृण्वन संभाषण सुनता हुआ, शृण्वन मीन्स सुनता हुआ, एव मीन्स, एव मीन्स ही, अहम माने मैं भी, अत्र अगच्छम यहां आ गया हूं, अहम विशाल कायः बलशाली, अहम माने मैं विशालकाय हूं, बलशाली हूं, पराक्रमी चा और पराक्रमी हूं। सिंहः वा स्यात्, सिंहः वा स्यात् अथवा अन्यः कोऽपि वन्य पशून् तु तुदन्तं जन्तुम् अहं स्वशुण्डेन पोथयित्वा मारयिष्यामि। वाह, ये भैया हाथी बकबा बकबका रहा है, हाथी बकवास कर रहा है, हाथी का का कह रहा है, क्या कह रहा है, हाथी की बात सुनिए, ठीक है, हाथी की बात सुनिए। हाथी कहता है कि आ, आ, समीपतः आगतः, समीपतः एव अगच्छन, पास आकर के ही, अरे अरे सर्वम संभाषणम श्रुवन, मैं सबका संभाषण सुनकर ही अहम अत्र अगच्छम, मैं यहाँ आया हूँ, मैं विशालकाय हूँ, बलशाली हूँ और पराक्रमी हूँ। सिंह वा स्यात्, सिंह वा स्यात्, शेर हो, स्यात् मीन्स हो, वा मीन्स अथवा, अथवा मीन्स अथवा, अन्यः कोऽपि अन्य कोई, वन्य पशून जंगली पशु को, तू माने तो, तुदंतम तंग करता हुआ धकेलता, तुदंत माने होता धकेलना, धक्का देता हुआ, जंतुम अहम, जंतु यानी जानवर को, अहम माने मैं, स्वसुंडेन अपनी सूंड के द्वारा, अपनी सूंड के द्वारा, पोथयित्वा पटकता हुआ, अपनी सूंड के द्वारा पकड़कर, पोथयित्वा यानी पकड़कर, लपेटता हुआ, मारयिष्यामि मार दूंगा। अब ये अपनी डींगे हाँकने लगा, कौन? गज। किम अन्यः, किम अन्यः कोऽपि अस्ति एतादृशः पराक्रमी, किम अन्यः और कौन, किम माने क्या यानी कौन, को अपि कोई, अस्ति माने है, एतादृशा माने ऐसा पराक्रमी, क्या कोई ऐसा दूसरा पराक्रमी है? अतः इसलिए अहमेव मैं ही योग्यः वनराज पदाय, इसलिए मैं ही वनराज जंगल के राजा के पदाय यानी पद के लिए मैं ही एलिजिबल हूं, मैं ही योग्य हूं, यानी हमारी क्वालिफिकेशन जो है वो जंगल का राजा बनने के योग्य है। अब देखिए वानरः, अब बंदर बोला, अरे अरे एवं वा शीघ्रमेव गजस्यपि पुच्छं विधूय वृक्षोपरि आरोहति। <laughs> अब मजा देखिए, अरे अरे ऐसा ही हो, एवं वा, एवं माने इस प्रकार, एवं वा लगने से ऐसा ही हो, और शीघ्र ही, शीघ्रम एव, शीघ्र ही गजस्य अपि हाथी की भी पुच्छम विधूय पूंछ पकड़कर वृक्षोपरि वृक्ष के ऊपर आरोहति चढ़ जाता है। अब बताइए, बंदर से हाथी भी हार गया। हाथी तो गजः हाथी तम वृक्षमेव स्वसुंडेन आलोडयितुम इच्छति, तो हाथी तम वृक्ष में उस वृक्ष को ही स्वसुंडेन अपनी सूंड के द्वारा आलोडयितुम हिलाने की इच्छा इच्छा करता है। परम परंतु वानरः तु बंदर तो कूद कर अन्यम वृक्षम आरोहति, अन्य वृक्ष पर आरोहति चढ़ जाता है। एवं इस प्रकार गजम हाथी को वृक्षात वृक्षम प्रति धावंतम दृष्ट्वा, हाथी को गजम माने हाथी को वृक्षात वृक्षम इस वृक्ष से वृक्ष से वृक्ष प्रति एक वृक्ष के दूसरे वृक्ष वृक्ष पर धावंतम दौड़ता हुआ दृष्ट्वा देखकर सिंहा अपि सिंह भी हसति वदति चा, हंसता है और बोलता है, हंसता है हंसता है और कहने लगता है। क्या कहता है सिंहा? कहता भो गजः, अरे हाथी, मामप्येव मामप्येव अतुदन इते वानरः। भो गजः, हे हाथी, मुझे भी इन्हीं बंदरों द्वारा तंग किया गया है। माम अपि मुझे भी एव ही एव माम अपि एवं, एवं माने इस प्रकार, एव ही तुदन तंग किया गया है, एते वानरः इन वानरों के द्वारा। अरे हाथी जी, मुझे भी इन बंदरों के द्वारा ऐसे ही तंग किया गया है। तो वानर बंदर बोलते हैं, क्या बोलते हैं? एतस्मातेव तु कथयामि यद अहमेव योग्यः वनराज पदाय येन विशालकायं पराक्रमिणं भयंकरं चापि सिंहं गजं वा पराजेतुं समर्था अस्माकं जातिः, अतः वन्यजन्तूनां रक्षायै वयमेव क्षमः। एतस्मात् एव इसीलिए ही तु तो कथयामि कहता हूं, यद की अहमेव मैं ही योग्या योग्य हूं वनराज पदाय, जंगल के राजा के पद के लिए मैं ही योग्य हूं। येन माने क्योंकि विशाल काय पराक्रमणम, जिस विशाल काय पराक्रमणम, क्योंकि येन माने जिसे विशाल काय, येन विशाल कायम जिसको विशाल काय, पराक्रमिणम पराक्रमी, भयंकरम चापि और भयंकर, सिंहम गजम वा सिंह और हाथी को भी पराजेतुम समर्था पराजित करने में समर्थ है अस्माकम जाति हमारी जाति। बंदर क्या बोलता है? बंदर बोलता है कि विशाल काय पराक्रमी और भयंकर शेर अथवा हाथी भी पराजित करने में हमारी जाति समर्थ है।
अतः वन्य जंतूनाम रक्षाया वयमेव क्षमा, इसलिए जंगली जंतुओं की रक्षाएं रक्षा के लिए वयम एव हम ही क्षमा यानी समर्थ हैं। बंदर बोलता है। अब आगे देखिए भैया, कथा में बहुत इंटरेस्ट आ रहा है, मुझे तो आनंद आ गया, मुझे बहुत बहुत प्रसन्नता हुई कथा पढ़ के। आगे देखिए अब आगे क्या हुआ, तो एतत् सर्वं श्रुत्वा, एतत् सर्वं श्रुत्वा, एतत् सर्वं मीन्स यह सब, एतत् मीन्स होता है यह, सर्वं माने सब, श्रुत्वा माने सुन करके, नदी मध्य स्थितः, नदी के मध्य में स्थित, एकः बकः, एक बगुला। अब बगुला क्या बोलता, बगुले की बात सुनो। अब आ गया एक नया नया सेलिब्रिटी आ गया भैया बगुला। अरे अरे माम विहाय कथम अन्यः कोऽपि राजा भवितुम अर्हति। अरे अरे माम यानी मुझको, विहाय यानी त्याग कर, मुझको छोड़कर, विहाय मीन्स छोड़कर, कथम माने कैसे, अन्य माने अन्य, कोऽपि माने कोई, राजा भवितुम माने होने के, अर्हति माने योग्य है, भवितुम अर्हति होने के योग्य है। अरे अरे मुझे छोड़कर अन्य कौन राजा होने के योग्य है। अहम तू, मैं तो शीतले जले, शीतल जल में, ठंडे जल में, बहुकाल पर्यंतम, बहुत देर तक, पर्यंतम जहां पर लिखा हो वहां तक पढ़ लीजिए, बहुत बहुकाल, काल माने बहुत समय, बहुकाल बहुत समय, पर्यंतम तक, अविचल बिना विचलित हुए यानी स्थिर, ध्यानमग्न ध्यानमग्न, स्थित प्रज्ञा स्थित बुद्धि की यु की भांति स्थित्वा खड़े होकर के सर्वेषां रक्षायाः उपायान चिंतयिष्यामि। सर्वेषां माने सभी लोगों की, रक्षायाः रक्षा के, उपायान माने उपाय को, चिंतयिष्याम माने चिंतन कर सकता हूं, विचार कर सकता हूं। सभी सभी के लिए मैं खड़ा होकर के रक्षा का उपाय कर सकता हूं, सोच सकता हूं। योजना निर्मीय चा, और योजना बना करके स्वसभायाम अपनी सभा में विविध पदम अलंकुर्वाणैः, विविध पदम अलंकुर्वाणैः जंतुभिः चा मिलित्वा रक्षोपायन क्रियान्वितान करिष्यामि। और वो क्या कहता है, तो क्या कहता है वो, कौन, बगुला। बगुला कहता है कि मैं और योजना बना करके अपनी सभा में विभिन्न पदों से अलंकृत करके जंतुओं से मिलकर रक्षा के उपायों को क्रियान्वित करता हूं। ठीक है, फिर देखिए, यानी योजना निर्मीय और योजना बना करके स्वसभायाम अपनी सभा में विविध पदम अलंकुर्वाणैः, विविध पदों के को अल, के द्वारा अलंकृत करके, विविध पदों के द्वारा अलंकृत करके जंतु भी चा, जंतुओं को भी मिलित्वा मिल करके और जंतुओं के द्वारा मिल करके रक्षोपायान, रक्षा का उपाय क्रियान्वितान क्रियान्वित कर, कार्यश्याम कर लूंगा। कार्यश्याम मतलब कर लेता हूं, लूंगा मैं, कर लूंगा। अतः इसलिए अहमेव मैं ही वनराज पद प्राप्त योग्य, वनराज के पद को प्राप्त प्राप्त करने के योग्य योग्य हूं। मयूरः। अब मोर बोलता है, वृक्षोपरितः, वृक्षोपरितः वृक्ष के ऊपर ही सा अट्टहास पूर्वकम, सा अट्टहास पूर्वकम यानी बहुत ही अट्टहास माने ठहाका मारते हुए, वृक्ष के ऊपर से ठहाका मारते हुए, वृक्षोपरितः, उपरितः, उपरितः मतलब ऊपर से, सा अट्टहास पूर्वकम ठहाका मारते हुए, विरम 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 ठहरो ठहरो, रुको रुको, विरम मीन्स रुको, रुको रुको, आत्मश्लाघायाः किम न जानासि यत्, आत्मश्लाघायाः आत्म प्रशंसा के द्वारा किम न जानासि क्या नहीं जानते हो, यत माने की, आत्म प्रशंसा के द्वारा अपनी प्रशंसा करते हुए क्या तुम ये नहीं जानते हो कि यदि न स्यान् न स्यात् नरपतिः सम्यक नेता ततः प्रजा अकर्णधारा जलधौ विप्लवेते नौ इव। यदि न स्यात् परितः, यदि, यदि न स्यात् परितः, यदि प्रजा का नेता अर्थात राजा ही ठीक नहीं होगा तो बिना नाविक के नाव की नौका की भांति समुद्र में डूब सकती है, है ना। तो, तो क्या होगा? तो जो राज्य है वो बिना नाविक के नौका के समान समुद्र में डूब सकती है। तो समझिए फिर से क्या कहता, रुको रुको, क्या तुम अपने आप अपनी प्रशंसा करते हो, क्या तुम जानते नहीं हो, यदि न स्यात् नरपति, यदि राजा नहीं होगा, सम्यक नेता, नेता नहीं होता है, सम्यक माने ठीक ठाक, नेतृत्व करने वाला राजा नहीं होता है, ततः इसलिए तो प्रजा, अकर्णधारा बिना कर्णधार वाली, नौ यु नौका के समान, जलधौ समुद्र में, विप्लवोत विप्लवे विप्लवेत ए, विप्लवेत ए है, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि यदि न स्यात नरपति सम्यक नेता, अगर राजा सम्यक नेता नहीं होगा, बुद्धिमान नहीं होगा, अगर राजा जो है वो सम्यक नेता यानी अच्छा नेता नहीं होगा, नेतृत्व करने वाला नहीं होगा, तो प्रजा तो प्रजा उसी प्रकार डूब जाएगी, तो राज्य उसी प्रकार डूब जाएगा जैसे अकर्णधारा बिना कर्णधार वाली नौका, नौ यू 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 माने की भांति, नौ माने नाव की भांति। विप्लवेत यह जलधौ, विप्लवेत यह मतलब डूब जाएगा बाढ़ में, जलधौ समुद्र की। जिस प्रकार बिना कर्णधार बिना नाविक के समुद्र में, समुद्र के जल में नौका डूब जाती है, ठीक उसी प्रकार अगर ना राजा सही नेतृत्व करता नहीं होगा तो पूरा राज्य डूब जाएगा। आगे देखिए क्या कथा चलती है। बगुला और के बाद जो है मयूर अपनी बात कह रहा है, को न जानाति तव ध्यानाम अवस्थाम, कौन नहीं जानता है तुम्हारी ध्यान अवस्था को, स्थित प्रज्ञा स्थित बुद्धि को, इति व्याजेन वराकान मीनान छलेन अधिगृह्य क्रूरतया भक्षयसि। देखिए व्याज माने होता है शिकार भी होता है और व्याज माने छल भी होता है, व्याज मीन्स निंदा भी होती है। तो अब कहने का मतलब यह है, कौन नहीं जानता है तुम्हारी ध्यान अवस्था को, स्थित प्रज्ञा, हे स्थित प्रज्ञ, इति इस प्रकार व्याजेन माने निंदा करती हुई, ये प्रशंसा नहीं कर रही है, मयूर प्रशंसा नहीं कर रहा है, इति व्याजेन इस प्रकार निंदा करते हुए, स्थित प्रज्ञा, स्थित प्रज्ञा अरे स्थिर बुद्धि वाले, वराकान मीनान, वराका मतलब होता है बेचारी, वराका मतलब बेचारी, मीनान माने मछलियों को, छलेन माने छल पूर्वक, अधिगृह्य माने पकड़कर, क्रूरतया माने निर्दयता के साथ, भक्षयसि माने खाते हो, धिक त्वाम तुम्हें धिक्कार है, तव कारणात तुम्हारे कारण तू तो सर्वम पक्षी कुलम एव अवमानितम जातम, संपूर्ण पक्षी कुल, पक्षी कुल सर्वम माने संपूर्ण, पक्षी कुलम यानी पक्षियों का समूह, एव माने ही, अवमानितम माने अपमानित, जातम माने हो गया है, और तुम्हारे कारण पक्षियों का समूह ही क्या हो गया है, अपमानित हो गया है। अब आप समझिए, आगे देखिए क्या होता है इस कहानी में।
अब वानरः बोलता है, अब आता है बंदर, फिर बोलता है, फिर क्या बोलता है? सगर्वम, बड़े गर्व के साथ, बड़े घमंड के साथ बंदर बोलता है। क्या बोलता है? अतएव कथयामि यत् अहमेव योग्यः वानराज पदाय शीघ्रमेव मम राज्याभिषेकाय तत्परः भवन्तु सर्वे वनजीवाः। वो क्या कहता है? अतएव इसलिए कथयामि कहता हूं, यत कि अहमेव मैं ही, अहम माने मैं, एव माने ही, अहमेव योग्यः वनराज पदाय, वन के राजा के पदाय पद के लिए मैं ही योग्य हूं, मैं ही क्वालिफाइड हूं। शीघ्रमेव जल्द ही, जल्द ही मम राज्याभिषेकाय मेरे राज्याभिषेक के लिए तत्पराह तत्पर हो जाइए, भवंतु माने हो जाइए, सर्वे वन्य जीवाः सभी वन्य जीवों मेरे राज्याभिषेक के लिए सभी लोग शीघ्र ही तत्पर हो जाइए। तो मयूर फिर कहता है, अरे वानर तूष्णी भव, चुप रहे, तूष्णी भव चुप हो। कथम त्वम योग्यम वनराज पदाय, कथम कैसे, तुम तुम योग्य योग्य हो, वनराज पदाय जंगल के राजा के स्थान के लिए पद के लिए तुम कैसे योग्य हो। पश्यतु पश्यतु देखो देखो, मम शिरसी मेरा सिर देखो, राजमुकुटम यू राजमुकुट की भांति, शिखाम स्थापयता विधात्रा एव अहम पक्षीराजः कृतः, भगवान ने ही मुझको पक्षीराज बनाया है। शिखाम स्थापयता चोटी स्थापित करके, विधात्रा यानी भगवान ने, एव माने ही, अहम माने मुझको, पक्षी राजा पक्षियों का राजा, कृतः माने बनाया है। पश्यतु पश्यतु देखो देखो, मम शिरसी मेरे सिर को, राजमुकुटम यु राजमुकुट की भांति, शिखाम स्थापयता चोटी स्थापित की है, विधात्रा भगवान ने स्वयं ही मुझे अपने हाथों से बनाया है, मैं गूगल से डाउनलोड नहीं हुआ हूं। समझिए कि राजमुकुटम यु राजमुकुट की भांति मेरी शिखा तो देखो, स्थापयता विधात्रा एव विधाता ने ही इसको स्थापित किया है, अहम पक्षीराजः कृता मुझे पक्षियों का राजा बनाया है। अतः वने जंगल में निवसंतम निवास करते हुए माम वनराज रूपेण अपि द्रष्टुम सज्जा भवन्तु अधुना।
अब वो क्या कहता है? तो मोर क्या कहता है, अतः वन में रहते हुए मुझे अब वनराज के रूप में भी देख सकते हो, क्योंकि किस प्रकार कोई भी विधाता के निर्णय को टाल नहीं सकता। यानी वो कहती है, कहता है, मयूर क्या कहता है, अतः वने निवसंतम, जंगल में रहते हुए माम यानी मुझको वनराज रूपेण अपि, वनराज के रूप में भी द्रष्टुम सज्जाह, देखने के लिए सजाया है, भवंतु अधुना, अब आप लोग, सज्जा माने तैयार हो जाओ, भवंतुम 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 अधुना, अब आप लोग जो है हमको वनराज के रूप में देखने के लिए तैयार हो जाओ। यतः कथम कोऽपि अन्यः विधातु निर्णयम अन्यथा कर्तुं क्षमः। यतः क्योंकि कथम कैसे, कोऽपि कोई अन्यः दूसरा, विधातु विधाता के निर्णयम निर्णय को अन्यथा कर्तुम अन्यथा करने के लिए क्षमा माने समर्थ है। इसलिए भगवान के विधाता के निर्णय को कौन टाल सकता है? कोई समर्थ नहीं है टालने में। तो काका कौआ बोलता है। बच्चों आप पेंसिल से एक एक मीनिंग लिख लिया करो तो कोनो दिक्कत नहीं होगी। कौआ सव्यंग्यम व्यंग के साथ कहता है, अरे अहिभोग, अरे अहिभोग, अरे सांप खाने वाले, अहि माने होता है सर्प, अरे सर्प भुक्ता, अरे सांप खाने वाले, सांप भक्षी सर्प भक्षी, नृत्य अतिरिक्तम का तौ विशेषता, नाचने के नृत्य, नाचने के अतिरिक्तम अलावा, का तौ विशेषता, तेरी विशेषता क्या है, तुम्हारी, तौ तुम्हारी विशेषता क्या है, यत कि त्वाम वनराज पदाय, कि तुमको वनराज पद के लिए योग्यम मन्यामहे वयम, हम सभी योग्य मान ले, मन्यामहे मान ले, वयम हम सभी योग्यम योग्य, नाचने के अलावा तुम्हारी कौन सी क्वालिटी है जिसके कारण हम तुमको राजा के पद पर बैठने वाला मान लें। तो मयूर बोलत है, का मयूर बोलता है, यतः मम नृत्यम तु प्रकृते है आराधना, क्योंकि मेरा नृत्य जो है, नृत्य तो प्रकृति यानी प्रकृति की आराधना है, मेरा नाच तो प्रकृति की आराधना है। पश्य पश्य देखो देखो, मम पिच्छानाम अपूर्वम सौंदर्यम, मेरी पूंछ का, पिच्छानाम माने पूंछ का, पंखों का अपूर्व सौंदर्य देखो। पिच्छान अनुद्घाट्य नृत्यम मुद्रायाम स्थितः सन, पिच्छाम अनुद्घाट्य पूंछ को खोल करके नृत्य मुद्रायाम, नृत्य की मुद्रा में स्थितः स्थित सन माने होते हुए, नाचने की मुद्रा में स्थित होते हुए पूंछ को उठाकर कहता है, न कोऽपि कोई नहीं है त्रैलोक के इस तीनों लोकों में मत सदृशः सुंदरः, मत माने मेरे, सदृशा माने समान, सुंदरा माने सुंदर, मेरे समान त्रैलोक्य में कोई सुंदर नहीं है। वन्य जंतूनाम उपरि आक्रमणं कर्तारं तु अहं स्वसौंदर्येण नृत्येन च आकर्षितं कृत्वा वनात् बहिष्करिष्यामि। तो क्या कहता है? <clears throat> क्या कहता है कि वन्य जंतूनाम उपरि, वन्य जंतुओं के ऊपर, वन्य जीवों के ऊपर आक्रमणम कर्तारम, आक्रमण करने वालों को तू अहम मैं स्वसौंदर्येण अपने सौंदर्य से, नृत्येन चा और नृत्य से आकर्षितम कृत्वा आकर्षित करके वनात जंगल से बहिष्करिष्यामि बाहर कर दूंगा। बहिष्करिष्याम मतलब बाहर कर दूंगा, बहिर् मीन्स बाहर, करिष्याम कर दूंगा। अतः अहमेव योग्यः वनराज पदाय, इसलिए मैं ही योग्य हूं वनराज के पद के लिए, मैं जंगल के राजा के पद के लिए योग्य हूं। अच्छा ये बताइए, कोई नाच देखकर, कोई सुंदरता देखकर क्या आक्रमण नहीं करेगा? अरे जंगल का राजा, जंगल का राजा वो नाच दिखाएगा ना, क्या बात है, मजे की बात है भैया। आगे देखिए क्या होता है, चेक करते हैं आगे। तो आगे क्या होता है, एतस्मिन्नेव काले, एतस्मिन एव, एतस्मिन माने इसी, एव माने ही, काले माने समय में, इसी समय व्याघ्र चित्रकौ अपि नदी जलम पातुम अगतौ एतम विवादम शृणुतः वदतः च। एतस्मिन काले, इसी समय व्याघ्र और चीता भी नदी का जल पीने के लिए आते हैं और इस विवाद को सुनकर के कहते हैं। एतस्मिन्नेव काले, इसी समय व्याघ्र चित्रकौ, बाघ और चीता, अपि माने भी, नदी जलम नदी का जल, पातुम माने पीने के लिए, आगतौ माने आते हैं, एतम इस विवादम विवाद को, शृणुतः सुनकर के, वदतः चा और कहते हैं। व्याघ्र चित्रकौ, बाघ और चीता क्या कहते हैं? अरे किम वनराज पदाय सुपात्रम चीयते, अरे क्या वनराज पद के लिए श्रेष्ठ पात्र को चुना जा रहा है? अरे क्या किम क्या वनराज पदाय, राजा के पद के लिए सुपात्र चीयते, चीयते माने चुना जा रहा है, सुपात्र माने सुयोग्य व्यक्ति को, सुपात्र को चुना जा रहा है। एतदर्थम तु आवाम एव योग्यो, एतदर्थम माने इसलिए तो आवाम हम दोनों, एव माने ही, योग्यो योग्य हैं। अरे इसके लिए तो हम दोनों ही योग्य हैं। यस्य कस्यापि चयनम कुर्वन्तु सर्वसम्मत्या, यस्य कस्यापि, सर्वसहमत से किसी का भी चयन कर लो। यस्य कस्यापि, जिस किसी का भी चयनम कुर्वन्तु, चयन करना है कर लो, सर्वसम्मत्या सर्वसम्मति से, जिस किसी का भी चयन कर लो सर्वसम्मति से। सिंहा सिंह कहता है, तूष्णी भव भो, तूष्णी भव, शांत रहो भो, अरे शांत रहो। युवामपि मत सदृशौ भक्षकौ न तू रक्षकौ। युवामपि तुम दोनों भी मत सदृशौ मेरे समान भक्षकौ भक्षक हो, न तु रक्षकौ रक्षक नहीं हो। एते इसलिए वन्य जीवाः भक्षकम रक्षक पदयोग्यम न मन्यन्ते, अतएव विचार विमर्शः प्रचलति। एते इसलिए वन्यजीवाः वन्यजीव भक्षक को रक्षक पद योग्य न मन्यन्ते, नहीं मानते हैं, अतएव इसलिए विचार विमर्शः प्रचलति, विचार विमर्श प्रचलत चल रहा है। बकह बगुला बोलता है, सर्वथा सम्यक उक्तम सिंहम महोदयेन, सर्वथा सब प्रकार से सम्यक उक्तम सही कहा सिंहम महोदयेन, सिंह महोदय ने सब प्रकार से सही कहा है। वस्तुतः एव सिंहेन बहुकाल पर्यंतम शासनम कृतम, वस्तुतः सिंहेन सिंह ने बहुकाल पर्यंतम शासनं कृतम, परम अधुना तु कोऽपि पक्षी एव राजेति निश्चित निश्चेतव्यम, अत्र तु संशीत संशीतिलस्यापि अवकाशः एव नास्ति। तो वो क्या कहता है, बगुला बोलता है। अब बगुला बोलता है, क्या बोलता है, सर्वथा सम्यक उक्तम सिंहम महोदय, सर्वथा सम्यक उक्तम, सिंह महोदय ने सब प्रकार से ठीक ही कहा है। वस्तुतः एव, वस्तुतः ही सिंहेन सिंह ने बहुकाल पर्यंतम बहुत समय तक शासनम कृतम शासन किया है। परम अधुना परंतु आज तु कोऽपि कोई पक्षी एव पक्षी ही राजा इत राजेति राजेति यानी राजा निश्चेतव्यम निश्चित किया जाना चाहिए। अत्र तु यहां तो संशीतले संशीतिलेशा संशीतिलेशस्यापि संस संशीतिलेशस्यापि अवकाशः एव नास्ति। यहां तो यहां तो जरा सा भी संदेह नहीं होना चाहिए।
अत्र तु यहां तो संशीतले जरा सा भी, अस्यापि अवकाशः एव नास्ति, संदेह का कोई भी अवकाश नहीं है, संदेह का अवकाश ही नहीं है, यहां शंका का अवकाश नहीं, यहां पर शंका नहीं होनी चाहिए। इतने दिनों तक सिंह नहीं राजा, सिंह ही राजा था, राज्य किया उसने, अब भाई क्या होना चाहिए, अब तो कोई पक्षी ही चुना जाएगा ना। तो सर्वे पक्षिणः <clears throat> सभी पक्षी उच्चैः ऊंचे स्वर में बोलते हैं, आम आम हाँ हाँ, कश्चित खगा एव वन राजा भविष्यति इति, कोई कश्चित मतलब कोई, खगा माने पक्षी, एव माने ही, वन राजा माने जंगल का राजा, भविष्यत माने होगा इति, इस प्रकार। हाँ हाँ कोई पक्षी ही जंगल का राजा होगा। परम कश्चित अपि खगः, परंतु कोई भी खग आत्मानं बिना नान्यम कमपि कस अस्मै पदाय योग्यम चिंतयन्ति तर्हि कथम निर्णयः भवेत्। तदा तैः सर्वैः गहन निद्रायां निश्चिंतं स्वपन्तकम उलूकम वीक्ष्य विचारितं यदेशः। तो अब आम आम वो कहते हैं सब हाँ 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 यही सही रहेगा। इसके बाद देखिए परम, परम कश्चिदपि खगः, परंतु कश्चिदप माने कोई भी, खगा माने पक्षी, आत्मानम बिना अपने आप को, परंतु परंतु कोई भी पक्षी अपने आप को, अपने आप को अपने अलावा किसी को भी इस पद के योग्य नहीं मान रहा था। कोई भी खग आत्मानम बिना अपने बिना, न अन्यम किसी अन्य को, कमप माने किसी को भी, अन्य किसी को भी असमय पदाय इस पद के योग्यम योग्य चिंतयंती नहीं मान रहा था। चिंतन मतलब चिंतन कर रहा था, मान रहा था। तर्हि माने तो कथम निर्णय भवेत, निर्णय कैसे हो। तदा तब तैः सर्वैः वह सभी गहन निद्रायाम गहन निद्रा में, तभी सभी गहन निद्रा में, गहन निद्रा में सोते हुए, निश्चितम निश्चिंतम गहन निद्रायाम निश्चिंतम स्वपंतम उलूकम वीक्ष्य, तो गहन निद्रा में सोते हुए, स्वपंतम मतलब सोते हुए, उलूकम दृष्टम उल्लू को देखकर विचार किया, वीक्ष्य मतलब देखकर, विचारितम विचार किया, यद माने कि, एषः माने यह, तो विचार किया यद कि एषः यह। आगे देखिए, आत्मश्लाघाहीन, कि यह आत्मश्लाघा, आत्म यानी वो तो सो रहा है तो आत्मश्लाघाहीन, श्लाघा माने होता प्रशंसा, आत्म प्रशंसा से हीन, पद निर्लिप्त, पद से निर्लिप्त यानी पद का लालच न करने वाला, उलूको एव उल्लू ही अस्माकम राजा भविष्यति, हमारा राजा होगा। परस्परम आदिशंति चा तदा आनीयंताम नृपाभिषेक संबंधिनः संभाराः। फिर क्या हुआ, परस्पर विचार करके अपने राजा का अभिषेक संबंधित सामग्रियों को लेने चले गए। परस्परम आदिशंति, एक दूसरे को आदेश देते हुए, तद आनीयंताम, तद माने तदा माने तब, आनीयांताम माने लेने के लिए, नृप अभिषेक राज्याभिषेक संबंधिना संबंधी, संभारा माने सामग्री लेने के लिए चले गए। सर्वे पक्षिणः सभी पक्षी, सज्जायई सभी पक्षी सज्जायई तैयारी के लिए, गंतुम इच्छन्ति जाने की इच्छा करते हैं, तरही माने तभी, अनायास हो अचानक ही, काका कौआ, जैसे ही सभी चलने के लिए आतुर होते हैं कि अब भाई चलें, सामग्री लाया जाए और इस उल्लुए को राजा बना दिया जाए। वही वो सो रहा था, और आप तो जानते हैं उल्लू क्यों सो रहा था, क्योंकि बेचारा वो दिन में जाग नहीं सकता है ना, तो इसलिए सो रहा था। तो अब ये मूर्ख पक्षी लोग थे, मूर्ख जनता थी ना, तो मूर्ख जनता है अपने देश की, ठीक उसी प्रकार मूर्ख पक्षी थे, तो उल्लू को राजा बनाने चले। तो का कहा, कौआ कहता है, अट्टहास पूर्णेन स्वरेन, ठहाका मारते हुए, ठहाका मारते हुए, हंस, ठहाका मारकर हंसते हुए स्वर से बोला, सर्वथा युक्तमेतत् यन्मयूर हंस कोकिल चक्रवाक शुक सारसादिषु पक्षी प्रधानेषु विद्यमानेषु दिवांध दिवांधस्य अस्य कराल वक्त्र वक्त्रस्य अभिषेकार्थम सर्वे सज्जाः। अब वो अट्टहास पूर्वक बोलता है, सर्वथा अयुक्तम, अयुक्तम सब प्रकार से अयुक्त, अयुक्तम ठीक नहीं है, एतत् माने यह, ये सब प्रकार से ठीक नहीं है, यत माने कि मयूर, हंस, कोयल, चकवा, शुक, सारस आदि पक्षियों में प्रधानेषु प्रधान विद्यमान हैं, तो दिव अंधस्य अस्य, दिव अंधस्य अर्थात दिन के अंधे, दिन के समय अंधे, और कराल वक्त्र, कराल माने भयंकर, वक्त्र माने मुख, भयंकर मुख वाले, अस्य इसका राज अभिषेकार्थम, इसके अभिषेक के लिए सर्वे सज्जा सभी तैयार हो गए।
हैं? अरे सब प्रकार से ये ठीक नहीं है। हमारी, हमारे पक्षियों में प्रधान तमाम हंस, कोयल, चकवा, सुख, सारस आदि सभी प्रधान विद्यमान हैं। तो इस दिन के अंधे और भयंकर मुख वाले के राज्याभिषेक के लिए सभी लोग तैयार हो गए। पूर्णम दिनम यावत निद्रायमाणः एषः, पूर्णम दिनम पूरे दिन, यावत तक, यावत मतलब तक, पूरे दिन तक यानी पूरे दिन तक निद्रायमाणः सोता ही रहता एषः यह, कथम अस्मान रक्षिष्यति, ये पूरे दिन सोता ही रहेगा तो हमारी रक्षा कैसे करेगा। वस्तुतस्तु वास्तव में तो, वास्तव में तो स्वभाव रौद्रम अति उग्रम क्रूरम प्रिय अप्रियवादिनम उलूकम न प्रतिम कृत्वा का नु सिद्धि भविष्यति ततः प्रविशति प्रकृति माता। तो स्वभाव रौद्रम, स्वभाव से, नेचर से, प्रकृति से रौद्र भयंकर, अति उग्रम अत्यधिक भयंकर उग्र, क्रूरम क्रूर यानी निर्दयी, अप्रियवादिनम अप्रिय बोलने वाला, उलूकम नृपतिम कृत्वा उल्लू को राजा बना करके, कानु कौन सी सिद्धि भविष्यति, कौन सी सिद्धि होगी भैया, ततः प्रविशति प्रकृति माता, ततः इसके पश्चात प्रविशति प्रवेश करती हैं प्रकृति माता, इसके पश्चात माता जो प्रकृति हैं, नेचर माता प्रके मदर नेचर प्रवेश करती हैं। प्रकृति माता, अब प्रकृति माता सबसे बोलती हैं, क्या बोलती हैं? सस्नेहम बड़े प्रेम के साथ, भो भो प्राणिनः, अरे अरे प्राणियों, यूयम सर्वे एव मे संतति, तुम सब, यूयम तुम सभी, सर्वे सभी, एव ही मैं मेरी संतति संतान हो, तुम सभी मेरी संतान हो। कथम क्यों, मिथः आपस में, कलहम झगड़ा, कुर्वन्ति करते हो, आपस में कलह क्यों करते हो? वस्तुतः सर्वे वन्यजीविनः, वास्तव में सभी वन्यजीव अन्यो अन्य आश्रितः, एक दूसरे पर आश्रित हैं। सदैव स्मरत, सदैव याद रखो, सदैव स्मरत, सदैव याद रखो। क्या याद रखो, है ना, सदैव याद रखो, तुम सभी मेरे लिए प्रिय हो। और जीवन को कैसा बनाना है, तो ददाति प्रति ग्रह ग्रहिणाति गुह्य माखाति पृच्छति भुंक्ते भोजयते चैव षड्विधम प्रीति लक्षणम। प्रकृति माता ने क्या कहा, सदैव याद रखो। क्या कहा उन्होंने?
तो क्या कहा उन्होंने? प्रकृति माता बोलती हैं। क्या कहा? क्या कहा कि ददाति देना प्रतिग्रहणाति, और वापस लेना, देना और लेना। गुह्यमाख्याति पृच्छति, गुह्यम माने होता है गूढ़, यानी रहस्यों को आख्याति माने बताना और पृच्छति माने पूछ लेना, यानी गहन से गहन, गहरी से गहरी, गंभीर से गंभीर बातों को बताना और पूछ लेना। भुंकते खाना, भोजयते और खिलाना च एव षड्विधम, यही छह प्रकार के प्रीति लक्षणम प्रेम के लक्षण हैं। यानी अगर हम में और आप में प्रेम है तो मैं आपको दूंगा तो कभी आप मुझको देंगे तो मैं आपसे ले लूंगा। मैं आपको अपने अंदर की अंदर की अंदर से गंभीर से गंभीर बात बता दूंगा और आपसे गंभीर से गंभीर अंदर से अंदर रहस्यमयी बात पूछ लूंगा। मैं खाऊंगा और आपको खिलाऊंगा, आप खाएंगे और मुझको खिलाएंगे। तो यही षड्विधम छह प्रकार प्रीति लक्षणम प्रेम के लक्षण हैं। सर्वे प्राणिनः समवेत स्वरेण, सभी प्राणी समवेत माने एक स्वर में, इकट्ठे स्वर में, एक साथ स्वर में। माता कथयति तु भवती सर्वथा सम्यक परम वयम भवतीम न जानीमः। माता कथयति, हे माता कहो, तु भवती आप सर्वथा सम्यक, आपने ठीक ही कहा है। हे माता तुम सर्वथा ठीक ही कहती हो। कथयति तु भवती, आप भवती माने आप, कथयत कहती हो, तू तो सर्वथा सब प्रकार से सम्यक यानी ठीक, परम परंतु वयम हम सब, भवतीम आपको न जाना जानी जानीमः नहीं जानते हैं, भवत्याः परिचयः का, आपका परिचय क्या है। प्रकृति माता बोलती हैं, अहम प्रकृति ही, मैं प्रकृति हूं, युष्माकम तुम्हारी, सर्वेषाम सभी की, जननी यानी माता, मैं प्रकृति तुम सबकी माता हूं। यूयम सर्वे एव मे प्रियः, तुम सभी ही मुझको प्रिय हो। सर्वेषाम एव मत्कृते महत्वं विद्यते, सर्वेषाम एव सभी का ही मत्कृते मेरे लिए महत्वम महत्व विद्यते माने है। यथा समयम यथा समय पर, न तावत कलहेन समयम वृथा, यथा समयम न तावत कलहेन समयम वृथा यापयन्तु अपितु मिलित्वा एव मोदध्वम जीवनम च रसमयम कुरुध्वम। तो प्रकृति माता क्या कहती हैं, क्या कहती हैं प्रकृति माता कि मैं प्रकृति माता हूँ, मैं तुम सबकी जननी हूँ। यूयम सर्वे एव मे प्रियः, तुम सभी मेरे लिए प्रिय हो। सर्वेषामेव मत्कृते महत्वं विद्यते, तुम सभी का मेरे लिए महत्व है। यथा समयम यथा समय तुम न तावत कलहेन, कलह में समय, समयम वृथा, अपना समय व्यर्थ मत करो। यापयंतु माने बिताओ, अपितु माने बल्कि, अपना समय कलह यानी झगड़े में मत बिताओ। अपितु बल्कि मिलित्वा मिल करके एव माने ही मोधत्वम प्रसन्नता पूर्वकम जीवनम च, और जीवन को रसमयम कुरुध्वम रसमय बनाओ। तद यथा कथितम, तद यथा कथितम, इसलिए कहा गया है। क्या कहा गया है? देखिए क्या कहा गया है। कहा गया है कि प्रजा सुखे सुखम राज्ञः प्रजानां च हिते हितम नात्मप्रियं हितं राज्ञा प्रजानां तु प्रियां हितम। प्रजा सुखे सुखं राज्ञं प्रजानां च हिते हितं नात्मप्रियं हितं राज्ञः प्रजानां तु प्रियं हितम। प्रकृति माता क्या समझाती हैं? प्रकृति माता कहती हैं, क्या कहती हैं? प्रजा सुखे, प्रजा के सुख में सुखम राज्ञः, राजा का सुख है, और प्रजानाम च हिते हितम, और प्रजा के ही हित में हित है। ना आत्मप्रियम हितम राज्ञा, ना आत्मप्रियम राजा के स्वयं के लिए कुछ भी हितकारी नहीं है। ना आत्मप्रियम अपने प्रिय के लिए हितम राज्ञा, राजा के लिए कुछ भी हितकारी नहीं है। प्रजानाम तु प्रियम हितः, प्रजा के लिए जो हितकर है वही राजा के लिए कल्याणकारी है। ठीक है। अपिचा और भी अगाध जल संचारी न गर्वम याति रोहिता अंगुष्ठ उदक मात्रेण शफरी फुरफुरायते। फिर माता प्रकृति कहती हैं कि अगाध जल संचारी, और भी क्या कहती हैं कि अथाह जल में संचरण करने वाली। अगाध जल संचारी, अथाह जल में, अगाध मीन्स अथाह जल में संचरण करने वाली, न गर्वम याति रोहितः, रोहित नामक बड़ी मछली कभी गर्व नहीं करती। रोहिता मतलब रोहित नामक एक बड़ी मछली होती है, जो याति माने गर्वम याति यानी गर्व नहीं करती, गर्वम याति यानी गर्भ में नहीं जाती यानी गर्व नहीं करती है। अंग अंगुष्ठ उदक मात्रेण, जबकि अंगूठे के बराबर शफरी फुरफुरायते, बराबर जल में संचरण करने वाली छोटी सी मछली भी फुरफुर की ध्वनि करती है, जबकि अंगूठे के बराबर जल में संचरण करने वाली छोटी सी मछली भी फुरफुर की ध्वनि करती है। समझ में आया बात कि क्षमा बड़ेन को चाहिए, छोटेन को उत्पात। वही बात यहां कही गई है कि जो बड़े समुद्र में, समुद्र के जल में संचरण करने वाली जो रोहित मछली होती है वो कभी गर्व नहीं करती, जबकि अंगूठे के बराबर उदक मात्रेण, उदक मात्रेण यानी जल मात्र से ही शफरी, छोटी सी मछली जो होती है, शफरी मीन्स छोटी सी मछली, वो फुरफुराते फरफराने लगती है, वो बहुत ज्यादा तड़ उछलती है, कह रहे हमारी तो बहुत घमंड करती है वो ना। तो वही बात की गई है कि जो बुद्धिमान होते हैं, जो विद्वान होते हैं, जो महान होते हैं, वो कभी गर्व नहीं करते हैं। तो बच्चों यहाँ पर बहुत बढ़िया संदेश मिल रहा है आपको, बहुत अच्छा संदेश मिल रहा है। तो कहते हैं अतः भवन्तः सर्वे अपि, अतः इसलिए भवन्तः आप सर्वे अपि सभी शफरीवत छोटी सी मछली के भांति एक एकस्य एक एक के गुणस्य गुण की चर्चां विहाय चर्चा को छोड़कर मिलित्वा मिल करके प्रकृति सौंदर्याय प्रकृति के सौंदर्य के लिए वन रक्षायै चा वन की रक्षा के लिए प्रयतनताम प्रयत्न करो, प्रयत्न करो। ठीक है, इसलिए तुम छोटी सी मछली के समान एक एक की गुणों की चर्चा ना करो, मिलकर के प्रकृति के सौंदर्य और वन की रक्षा के लिए भैया प्रयत्न करो। सर्वे प्रकृति मातरम प्रणमन्ति, सभी प्रकृति माता को प्रणाम करते हैं, सभी प्रकृति माता को प्रणाम करते हैं, प्रणाम करते हैं। मिलित्वा मिलकर दृढ़ संकल्प पूर्वकम च गायन्ति, और मिलकर के दृढ़ संकल्प पूर्वक गायन्ति गाते हैं। प्राणिनाम जायते हानि परस्पर विवादतः अन्योन्य सहयोगेन लाभः तेषां प्रजायते। परस्परः प्राणिना जायते हानि परस्परं विवादितः, परस्पर विवाद करने से प्राणियों को हानि होती है। प्राणिनाम जायते प्राणियों के प्रति उत्पन्न होती है हानि ही हानि, परस्परम विवादतः आपस में विवाद करने से प्राणियों के प्रति हानि उत्पन्न होती है। अन्योन्य सहयोगेन, एक अन्योन्य माने होता है एक दूसरे के, सहयोगेन सहयोग के द्वारा, लाभा तेषाम प्रजायते, लाभा तेषाम प्रजायते लाभ की, प्रजायते माने उत्पन्न होती है, प्राप्ति होती है, तेषाम यानी उनके लिए लाभ की ही प्राप्ति होती है। तो बच्चों आज का हमारा चैप्टर कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा है तो भैया जाके प्लेलिस्ट में पूरे पढ़ लीजिए चैप्टर, पूरी प्लेलिस्ट आपके लिए हमने बना रखी है, फुल प्लेलिस्ट है Gyansindhu Coaching Classes पर। आप सभी जुड़े, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद है। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया आज जुड़ने के लिए।